तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number four quadratic equation की एक्सरसाइज 4.1 के लिए इंट्रोडक्शन। तो पहले हम देखते हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है। तो ये क्वाड्रेटिक वर्ड आपने पहले भी कहीं सुना है। चैप्टर नंबर टू में हमने पढ़ा था क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। उसमें आपने डिफरेंट टाइप्स के पॉलिनोमियल्स देखे थे, जैसे आपने एक देखा था लीनियर पॉलिनोमियल। तो लीनियर पॉलिनोमियल कैसा होता है? लीनियर पॉलिनोमियल मैंने आपको बताया था, ये वो होता है जिसकी डिग्री कितनी होती हो, डिग्री होती है जिसकी वन। और उस पॉलिनोमियल को हमने इस फॉर्म में लिखा था कि पॉलिनोमियल था वो ए एक्स प्लस बी, इस फॉर्म में लिखा हुआ होता था। जैसे आपने एग्जाम्पल्स पढ़े थे, उसके एग्जाम्पल्स क्या क्या बताए थे, जैसे अगर मान लीजिए एक नंबर लिखा हुआ है एक्स, तो यहाँ पर इसकी डिग्री कुछ नहीं है तो क्या मान लेते हैं हम वन, ये एक वेरिएबल है। जैसे अगर मान लीजिए एक लिखा हुआ है फाइव एक्स प्लस टू, यहाँ पर इसकी डिग्री कितनी है वन, तो ये भी कैसा है, ये भी है लीनियर पॉलिनोमियल। अब लीनियर पॉलिनोमियल के बाद मैंने आपको बताया था वहां पर एक होता है हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, और इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से ही हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को देखेंगे कि वो कैसे बनती है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में मैंने आपको बताया था कि इसकी जो डिग्री होती है वो डिग्री कितनी होती है टू, मीन्स हाईएस्ट जो पावर होगी वो कितनी होगी टू। उसको पॉलिनोमियल को हमने किस फॉर्म में लिखा था, उसको हमने लिखा था A x square plus B x plus C इस फॉर्म में। और मैंने आपको यहाँ पर यह बताया था कि यहाँ पर ए की वैल्यू क्या नहीं हो सकती, जीरो, क्योंकि अगर आपने ए की वैल्यू जीरो ले ली तो एक्स स्क्वायर में उसकी मल्टीप्लीकेशन होकर ये पूरा जीरो हो जाएगा, और ये पूरा जीरो होने के बाद क्या बचेगा, बस बी एक्स प्लस सी, और फिर इसकी हाईएस्ट पावर कितनी रह जाएगी वन, और ये कैसा बन जाएगा फिर लीनियर पॉलिनोमियल। तो ये कंडीशन याद रखनी है आपको कि ए की वैल्यू जीरो नहीं ले सकते हम किसमें, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में। ए बी सी क्या होंगे यहाँ पर, यहाँ पर ए बी सी होते हैं कोई भी real numbers, A B and C are the real numbers, ठीक है। और यहाँ पर क्या वेरिएबल है, यहाँ पर वेरिएबल है एक्स, ठीक है। अब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से ही क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे बनाई जाती है, इस चीज को आप ध्यान से समझ लेना। अब बात आती है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए जो भी आपके पास पॉलिनोमियल दे रखा होता है उसके इक्वल में हम क्या लिख देते हैं, जीरो। अगर ऐसी कंडीशन में आपको कोई भी इक्वेशन मिलती है तो वो क्या कहलाएगी, वो होगी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसकी जो मैक्सिमम डिग्री है वो कितनी है, टू, तो इसीलिए क्वाड्रेटिक कहला रही है। इसके अंदर भी यही कंडीशन है जो मैंने यहाँ पर बताई है, बस पॉलिनोमियल को इक्वेशन बनाने के लिए इक्वल टू में क्या लगा देते हैं, जीरो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर ए बी सी की कुछ वैल्यूज दी हुई होंगी, कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बताता हूँ जिससे कि आप पहचान कर पाओ।
एग्जाम्पल्स के तौर पे जैसे मैंने एक नंबर लिखा two x square plus x minus six equal to zero, तो ये Quadratic इक्वेशन है क्योंकि इसकी जो हाईएस्ट डिग्री है वो कितनी है, टू है। तो यहाँ पर आप ये भी बता सकते हो कि ए क्या है, ए हो गया टू। जब आप इससे कंपेयर करोगे एक्स स्क्वायर के आगे वाला ए, तो एक्स स्क्वायर के आगे यहाँ पर क्या है, टू। बी की वैल्यू क्या होगी, बी होता है जो एक्स के आगे है, तो यहाँ पर एक्स के आगे कुछ नहीं है तो क्या मान सकते हैं, वन। तो बी की वैल्यू हो गई वन और सी की वैल्यू क्या हो गई, सी हो गया कांस्टेंट माइनस सिक्स। तो आपको ये चीज पहचान करनी है कि जो भी Quadratic इक्वेशन होगी उसकी पहचान किससे होगी, उसकी जो हाईएस्ट पावर है उससे। जैसे अगर आपके सामने इस तरीके से कोई नंबर लिखा हुआ है four x square plus eight x और इक्वल टू में जीरो, अब ये Quadratic इक्वेशन है या नहीं है? यहाँ पर ये जो तीन नंबर थे, जैसे एक टर्म थी ए एक्स स्क्वायर, एक थी बी एक्स और एक थी सी, यहाँ पर आपको दो दिख रहे हैं, लेकिन आपको क्या देखना है, बस आपको देखनी है डिग्री टू, तो इसकी डिग्री टू है, इसीलिए ये भी क्या है, ये भी Quadratic इक्वेशन है। यहाँ पर ए की वैल्यू क्या हो जाएगी फोर, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी एट, एक्स स्क्वायर के आगे वाला ए तो वो हो गया फोर, एक्स के आगे वाला बी तो वो क्या हो गया एट। अब यहाँ पर कांस्टेंट नहीं है, तो कांस्टेंट नहीं है तो कांस्टेंट को क्या मान सकते हैं हम, जीरो मान सकते हैं, ठीक है। और मैंने आपको यहाँ पर बताया भी है कि ए की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, बी और सी जीरो हो सकते हैं, क्योंकि बी और सी के जीरो होने से ये जो एक्स स्क्वायर जो पावर है इस पर तो कोई फर्क पड़ना नहीं है, तब भी वो क्या रहेगी, Quadratic इक्वेशन ही रहेगी। तो Quadratic इक्वेशन ऐसी भी हो सकती है। और मैं आपको बताऊं एक, जैसे x square minus four equal to zero, तो यहाँ पर अगर आपसे कहा जाए ए की वैल्यू क्या है, तो एक्स स्क्वायर क्या है, कुछ नहीं है, तो क्या मान लेते हैं हम वन, ठीक है, इसके आगे वन मान लिया। अब बी की वैल्यू क्या होती है, बी होता है जो एक्स के आगे वाला है, तो इसमें तो एक्स वाला है ही नहीं, तो उसकी जगह पर क्या लिख देंगे हम, जीरो। और जो सी है मतलब जो कांस्टेंट है वो कितना है, वो है माइनस का फोर। तो ये भी एक Quadratic इक्वेशन है क्योंकि इसकी भी जो डिग्री है वो कितनी है, टू है, ठीक है। इस तरीके से हम पहचान करते हैं। और, और ले लेते हैं एक एग्जाम्पल, जैसे एक एग्जाम्पल ये हो गया, सेकंड ये हो गया, थर्ड ये हो गया, एक और ले लेते हैं, जैसे एक्स स्क्वायर और इक्वल टू में जीरो। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ए की वैल्यू हो जाएगी वन, इसका आगे कुछ नहीं है तो वन मान लिया, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो और सी की वैल्यू भी जीरो। मैं आपको बार बार बता रहा हूँ ए की वैल्यू जीरो नहीं ले सकते, क्योंकि अगर आपने ए की ही वैल्यू जीरो ले ली, मीन्स एक्स स्क्वायर के आगे वाली जो डिजिट है उसको ही जीरो ले लिया, तो फिर एक्स स्क्वायर खत्म हो जाएगा और एक्स स्क्वायर खत्म होने के बाद वो Quadratic इक्वेशन नहीं रहेगी, ठीक है। जैसे इसमें अगर यहाँ पर आप लिख देते zero x square plus x minus six, तो जीरो की जब एक्स स्क्वायर में करते तो ये तो खत्म ही हो जाता, एक्स माइनस सिक्स बचता, तो इसकी डिग्री कितनी होती फिर वन, और डिग्री वन वाले को हम लीनियर कह सकते हैं, क्वाड्रेटिक नहीं कह सकते, ठीक है। अब कई बार आपको क्या होगा, क्वेश्चन को वो आगे पीछे करके भी देगा, तो उस चीज की भी पहचान कर लो कि हमें जितने भी क्वेश्चंस दिए हुए होंगे हम उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे। जैसे अगर आपके सामने ऐसा नंबर लिखा हुआ है six x square minus three minus seven x, तो इसमें अब ए की वैल्यू क्या होगी, हमेशा याद रखना ए की वैल्यू होती है एक्स स्क्वायर के आगे वाली, एक्स के आगे वाली क्या होती है बी, और कांस्टेंट क्या होता है सी। तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखी हुई नहीं है, तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए आपको क्या करना होगा, जो एक्स स्क्वायर वाला है सबसे पहले तो उसको लिखना है, फिर जो हमारे पास दे रखा है एक्स वाला फिर उसको लिखना है, तो माइनस सेवन एक्स, और फिर सबसे लास्ट में लिखना है कांस्टेंट और इक्वल टू में जीरो। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं ए की वैल्यू हो गई सिक्स, बी की वैल्यू क्या हो गई माइनस सेवन, और सी की वैल्यू क्या हो गई माइनस थ्री। किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म जरूर लिख लेनी है। अब बात आती है उसके बाद कि अगर मान लीजिए इस तरीके का कोई क्वेश्चन दे रखा हो, क्योंकि कोई डाउट नहीं रहनी चाहिए, एक पार्ट और ले लेते हैं। ये भी कैसी हैं, ये सारी की सारी Quadratic इक्वेशन है, मैंने अभी तक आपको जितनी भी बताई है। एक और लेकर दिखाता हूं मैं, जैसे three x cube minus five x square minus eleven x और माइनस थ्री, जैसे ये नंबर ले लिया तो इसमें आपको दिख रहा होगा कि इसकी पावर यहाँ पर कितनी है टू एक्स की, यहाँ पर कितनी है थ्री, यहाँ पर कितनी है एक्स की पावर वन। तो अब आप इसमें ये मत देखने लगना कि एक्स की पावर टू वाला तो है, हमें देखना हाईएस्ट पावर किसकी है, हाईएस्ट पावर है एक्स की यहाँ पर थ्री, तो ये क्वाड्रेटिक नहीं है, ये है क्यूबिक। ठीक है, कभी ये कहो कि एक्स स्क्वायर वाला है तो सही, इसमें एक्स स्क्वायर वाला होने से ही काफी नहीं है, एक्स स्क्वायर वाला जो है वो सबसे बड़ी पावर उसी की होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक्स की पावर थ्री भी आ गया, तो इसका मतलब ये एक्स की पावर थ्री जो है इसने इसको कैसा बना दिया, ये क्वाड्रेटिक नहीं है, ये है क्यूबिक पॉलिनोमियल। ठीक है, और इसके अगर इक्वल टू में जीरो हम लिख देते तो ये क्यूबिक इक्वेशन हो जाती। ठीक है, ये सारी की सारी कैसी हैं, ये सब हैं Quadratic इक्वेशन। तो Quadratic इक्वेशन आप समझ गए कैसी होती हैं। बस ये स्टैंडर्ड फॉर्म याद रखना और हर एक क्वेश्चन को स्टैंडर्ड फॉर्म में ही लिखने की कोशिश करना। ए की वैल्यू जीरो मत लेना और याद रखना डिग्री कितनी होती है टू, मतलब मैक्सिमम एक्स की वैल्यू कितनी निकल के आएंगी ऐसे क्वेश्चन जब हम करेंगे दो। ठीक है, ये इसका फोर पॉइंट वन का इंट्रोडक्शन हो गया। अब बात आती है कि हमारे पास जितने भी Quadratic इक्वेशंस हैं उनको हम रियल लाइफ प्रॉब्लम्स में कैसे अप्लाई करेंगे। तो हमें उसी के ऊपर ये एग्जाम्पल्स दिए हैं। पहला एग्जाम्पल हमें दिया है represent the following situations mathematically. नीचे कुछ रियल लाइफ प्रॉब्लम दी है, उसको हमें मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करके बताना है, मींस बस इक्वेशन बनानी है। तो इसमें क्या दिया है, John and Jeevanti together have forty five marbles. John और जीवंती दो बच्चे हैं या दो लड़का और लड़की हैं, उनके पास दोनों को मिला, दोनों के पास मिलाकर फोर्टी फाइव मार्बल्स हैं। Both of them lost five marbles each, और दोनों ही पांच पांच मार्बल्स खो देते हैं। And the product of the number of marbles they now have is one twenty four. और पांच पांच मार्बल खोने के बाद जो उनके पास मार्बल बचे उनकी मल्टीप्लीकेशन करके कितना आता है वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। प्रोडक्ट बताया है। We would like to find out how many marbles that they have to start with. तो हमें ये पता लगाना है कि उनके पास शुरुआत में कितने कितने मार्बल थे, जब उन्होंने खोए नहीं थे उस टाइम पर कितने मार्बल थे। तो हम पहले दोनों के पास जो मार्बल्स हैं उनको कुछ मान लेते हैं। तो यहां पर आप लिखोगे let the number of marbles John have, John के पास कितने मान लिए हमने? एक्स मार्बल्स मान लिए। और इसी तरीके से हम मान लेंगे the number of marbles Jeevanti के पास कितने थे, number of marbles Jeevanti have, वो कितने मान लिए हमने, वो हो जाएगा 45 माइनस एक्स। अब ये कैसा है, इस चीज को ध्यान से समझो, क्योंकि हम यहाँ पर Quadratic इक्वेशन बना रहे हैं तो वो एक ही वेरिएबल में होनी चाहिए, a x square plus b x plus c. अगर आप वाई मानकर करोगे तब भी हो जाएगा, लेकिन हमें कोशिश ये करनी है कि एक ही वेरिएबल में हो। तो ये माइनस क्यों किया, ध्यान से समझो। जैसे यहाँ पर मेरे पास टोटल कितने मार्बल्स है, 45, और एक मिनट के लिए मैं ये मान लेता हूँ कि दो लोगों में बांट रहा था, जॉन में और जीवंती में, और मैं ये कह दूं कि जॉन के पास कितने मार्बल्स हैं, 20, तो आप बताना जीवंती के पास कैसे निकालोगे। आप 45 में से 20 को माइनस कर दोगे और बता दोगे कितने मार्बल्स बचे, 25 बचे। तो ऐसे ही अगर 45 मार्बल्स हैं और जॉन के पास हम दे दें कितने, एक्स, तो जीवंती को कितने दे देंगे फिर? जीवंती के कैसे निकाले थे यहाँ, 45 में से 20 को माइनस करके, ऐसे यहाँ पर 45 में से एक्स को माइनस कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर तो मैंने आपको बता दिए 20, लेकिन हमने माने क्या है एक्स, तो वो कितना हो जाएगा 45 माइनस एक्स। अब इन दोनों को अगर आप प्लस करोगे ना तो 45 ही आएगा, क्योंकि दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, 45 आ जाएगा। ठीक है, आगे देखो, और अगर आप ऐसे मानते, देखो ये भी चीज समझ लो, अगर आप मानते कि नहीं जी हम तो जीवंती के वाई मानेंगे, तो आप क्या लिखते फिर, जॉन के हो गए एक्स, जीवंती के कितने हो गए वाई, तो फिर कितने हो जाएंगे दोनों के मिलाकर 45। तो यहाँ से अगर आपको जीवंती के निकालने हैं तो वो कितना हो जाएगा 45, ये प्लस का एक्स इधर आकर कैसा हो गया माइनस का। तो ये जो जीवंती के हैं ये अभी भी कितने आए हैं, 45 माइनस एक्स ही तो आए हैं। ठीक है, समझ गए ना ये चीज। अब आगे देखो, उसके बाद इसने कहा है कि दोनों ने ही पांच पांच मार्बल खो दिए, तो after loss of 5 marbles, पांच मार्बल खोने के बाद the number of marbles, the number of marbles John have, अब जॉन के पास कितने बचेंगे, एक्स थे उसके पास पहले, अब उसने पांच खो दिए तो पांच माइनस कर दो। ऐसे ही the number of marbles, number of marbles Jeevanti have, Jeevanti के पास कितने थे पहले, 45 माइनस एक्स, उसने भी उसमें से कितने खो दिए, पांच खो दिए, तो उसमें भी 5 माइनस कर दिया। अब 45 में से 5 माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, क्योंकि ये दोनों लाइक टर्म्स है, कांस्टेंट, ये डिजिट माइनस हो जाएंगी, 45 में से 5 गया तो 40 बचा, और ये जो एक्स है माइनस का ये ऐसे ही आ जाएगा। अब इसने कहा ये वाले जो है ना, जो उसने पांच पांच मार्बल खो दिए थे दोनों ने, इन दोनों का प्रोडक्ट कितना आता है 124। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अब हम दोनों की क्या कर देंगे, मल्टीप्लीकेशन। तो x माइनस फाइव की मल्टीप्लाई हमें कर देनी है किसमें, 40 माइनस एक्स में, और इक्वल टू में क्या लेना है 124।
अब कैसे करते हैं? इस x की मल्टीप्लाई इन दोनों में करते हैं, पूरे ब्रैकेट में। और ऐसे ही इस माइनस फाइव की मल्टीप्लाई भी इन दोनों में करते हैं, पूरे ही ब्रैकेट में। लिखोगे कैसे? वो चीज़ ध्यान से देख लो। X की मल्टीप्लाई किसमें करेंगे? 40 माइनस एक्स में। और फिर माइनस फाइव की मल्टीप्लाई भी किसमें करेंगे? 40 माइनस एक्स में। और इक्वल टू में क्या आ गया? 124 अब अंदर मल्टीप्लाई करते रहो, x की पहले 40 में भी होगी, फिर x में भी। X की जब 40 में करेंगे तो कितना आ जाएगा? 40x x की जब x में करेंगे तो कितना आएगा? एक्स स्क्वायर माइनस फाइव की जब फोर्टी में करेंगे तो फोर्टी फाइव जो कितना हो जाएगा? टू हंड्रेड और फिर ये जो माइनस का फाइव है, जब इसकी माइनस एक्स में करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस फाइव एक्स और इक्वल टू में वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। अब ये जितने भी नंबर्स हैं सबको एक तरफ़ कर लो, क्योंकि हमें जो इक्वेशन बनानी है वो जनरल फॉर्म में बनानी है। तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पर? सबसे पहले हम लिख लेते हैं जो एक्स स्क्वायर वाला है वो स्टैंडर्ड फॉर्म मैंने अभी आपको बताई थी। उसके बाद जो एक्स वाले हैं, जैसे यहाँ पर ये है फोर्टी फोर्टी एक्स और ये कितना है फाइव एक्स, तो दोनों को माइनस करके कितना आ जाएगा थर्टी फाइव। ये प्लस का है माइनस का है। यहाँ पर ये है टू हंड्रेड और ये वाला इधर आकर कैसा हो जाएगा माइनस का वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर और इक्वल टू में कुछ नहीं बचा तो क्या लिख देंगे जीरो। अब उसके बाद ये दोनों के दोनों कांस्टेंट हैं तो कांस्टेंट्स को हम क्या ले लेते हैं, आ, मतलब माइनस माइनस कर देते हैं प्लस, तो इनको प्लस करके कितना आएगा hundred three hundred twenty four और इक्वल टू में क्या आ गया जीरो। अब हमारी ये जनरल इक्वेशन की तरह बन गई। जनरल इक्वेशन क्या होती है, A x square plus B x plus C equal to zero. अब आप एक काम करना कि जब भी किसी क्वेश्चन को सॉल्व करना तो एक्स स्क्वायर के आगे वाली जो नंबर है ना उसको पॉजिटिव ही रखना, होने को ऐसे भी हो जाएगा। तो हम पॉजिटिव बनाने के लिए क्या करते हैं, इन तीनों में से ले लेते हैं माइनस कॉमन और यहाँ पर ये प्लस का है, फोर्टी एक्स में से फाइव एक्स गए तो साइन तो बढ़ेगा ही आएगा ना। तीनों में से क्या ले लेते हैं माइनस कॉमन, तो ये एक्स स्क्वायर कैसा हो जाएगा प्लस का, ये थर्टी फाइव एक्स कैसा हो जाएगा माइनस का, और ये जो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर है ये भी कैसा हो जाएगा प्लस का और इक्वल टू में जीरो। जब माइनस कॉमन लेते हैं तब भी सबके साइन चेंज होते हैं, और जब माइनस अंदर जाएगा तो देखो फिर दोबारा सबके साइन ऐसे बना देगा। तो माइनस कॉमन आने पर भी साइन चेंज, माइनस अंदर जाने पर भी साइन चेंज। अब ये माइनस जो है इसको माइनस को हम इधर भेज देते हैं, जैसे ये माइनस है तो इसका कुछ नहीं है तो वन मान सकते हैं ना, तो माइनस वन को हम जीरो के किसमें भेज देंगे यहाँ डिवीजन में, इधर मल्टीप्लाई में है इधर डिवाइड में, और जीरो के डिवाइड में कोई भी चला जाए जीरो उसको खा जाता है, बचेगा क्या बस ये नंबर बचेगा x square minus thirty five x plus three hundred twenty four equal to zero, और ये बन गई आपकी क्या क्वाड्रेटिक एक इक्वेशन। ठीक है, ये चीज समझ में आई ना, या फिर आप ऐसे समझ लो माइनस की मल्टीप्लीकेशन हमने इधर भी कर दी और इधर भी कर दी, जीरो की मल्टीप्लाई आप किसी में भी करोगे तो जीरो ही होगा, इधर माइनस की जब माइनस में हो जाएगी तो ये कितना बन जाएगा, ये प्लस बन जाएगा। ऐसे ही इक्वेशन बन गई। अब इसने बाद में ये कहा था कि अगर हमें ये पता लगाना हो कि किसके पास कितने मार्बल्स हैं तो आप कैसे बताओगे, तो अभी तो हमने वो चीज़ सीखी नहीं है, अभी तो हमने बस इस क्वेश्चन के अंदर क्या सीखा है, रिप्रेजेंट करना सीखा है। एक्स की जो वैल्यूज हैं वो हम सीखेंगे अभी आगे जब फोर पॉइंट टू करेंगे। देखो इसमें 4.2 में आपको दिया भी है, इसके अंदर हमें यहाँ पर ये जो क्वेश्चन नंबर सेकंड दिया है, क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमें ये करना, solve the problems given in example first, और तब वहाँ पर हम इस प्रॉब्लम को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अभी आपको क्या करना है, बस इसको रिप्रेजेंट करके इस तरीके से अपने नोट्स में लिख लेना है या कॉपी में, जहाँ भी आप नोट्स बनाते हो उसमें इस तरीके से ही यहाँ पर छोड़ देना है, क्योंकि बस सिचुएशन को हमें रिप्रेजेंट करना था। ठीक है, सेकंड पार्ट देखते हैं, चलो इसका। अच्छा, यहाँ पर ये तो माइनस फाइव की जब माइनस एक्स में करेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस का फाइव एक्स, तो फोर्टी एक्स और फाइव एक्स कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी फाइव एक्स। इसको सही कर लेना, ये है फोर्टी फाइव, ये माइनस माइनस में गड़बड़ मत कर देना, ध्यान से कर लेना, फोर्टी फाइव एक्स। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट देखो चलो। तो सेकंड पार्ट में हमें दिया है एक cottage industry produces a certain number of toys in a day. कोई एक कॉटेज इंडस्ट्री है जो कि क्या बनाती है, खिलौने। तो उसने एक दिन में कुछ खिलौने बनाए हैं, तो उन खिलौने इनको मान लेते हैं पहले हम कुछ। तो हमने मान लिया let the number of toys, number of toys produced in a day, produced in a day, वो कितने मान लिया हमने, एक्स उन्होंने टॉय बनाए हैं। The cost of production of each toy in rupees was found to be 55 minus the number of toys. एक खिलौने को बनाने में कितने रुपए का खर्चा आया है वो उसने बताया है कि 55 में से अगर आप माइनस कर देते हो जो भी आपने नंबर ऑफ टॉयज लिए हैं उनको, तो आपको पता चल जाएगा एक टॉय को बनाने में कितने का खर्चा आया है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं the cost of production of each toy. एक खिलौने को बनाने में कितना खर्चा आया उसने बताया 55 में से माइनस कर दो क्या, नंबर ऑफ टॉयज। और नंबर ऑफ टॉयज हमने अभी बताए भी थे, नंबर ऑफ टॉयज हमने कितने माने थे, ऊपर मान रखे हैं यहाँ पर एक्स, तो ये कितने हो गए 55 माइनस एक्स। एक खिलौने को बनाने पर 55 माइनस एक्स का खर्चा आता है। आगे देखो, the total cost of production was rupees 750। Total कितना खर्चा आता है प्रोडक्शन पर, मतलब जितने भी उसने खिलौने बनाएँगे उस पर कितना खर्चा आता है, 750। तो अब हमें ये बताना है कि बताइए कितने खिलौने उस टाइम पर या उस दिन पर बनाए गए होंगे। तो आप क्या करोगे आप इन दोनों का, देखो अगर आपने खिलौने खरीदे हों, अ, 10 और एक खिलौना आपसे ये बता दिया जाए कि एक खिलौना 20 रुपए का है, तो टोटल कितने रुपए खर्च होंगे आपके, एक खिलौना कितने रुपए का, 20 रुपए का, और आपने कितने खरीदे हैं 10, तो कितने रुपए हो जाएँगे, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लोगे आप, 200 रुपए आपको पे करने पड़ेंगे, तब आप 10 खिलौने ला सकते हो। एक खिलौना कितने का है, 20 रुपए का, 10 खिलौने हम जब लाएँगे 200 रुपए पे करने पड़ेंगे। तो आपको क्या करनी पड़ेगी, दोनों की मल्टीप्लीकेशन, एक्स की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी 55 माइनस एक्स में, हमें पता चल जाएगा टोटल कितना खर्चा आएगा। और वो उसने बताया भी है कितना है, 750 रुपीज। अब एक्स की मल्टीप्लाई 55 में कर लेंगे तो कितना हो जाएगा 55x। एक्स की मल्टीप्लाई जब एक्स में करेंगे तो कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर और इक्वल टू में 750।
ठीक है, इन दोनों को हम इधर भेज देते हैं, इधर कुछ नहीं बचेगा, क्या बच जाएगा, ज़ीरो। ये माइनस का एक्स स्क्वायर इधर आकर प्लस का, ये फिफ्टी फाइव इधर प्लस का था, इधर आकर कैसा हो जाएगा, माइनस का। इन दोनों के साइन चेंज हो गए, इधर लेकर आ रहा हूं मैं, और ये सेवन हंड्रेड फिफ्टी यहाँ पर पहले से ही है। ठीक है, अब जीरो इधर छोड़ें या इधर छोड़ें, बात एक ही है, मैं इसको पहले लिख लेता हूँ, इसको इधर लिख देता हूँ। तो हमारी इक्वेशन बन गई x square minus fifty five x plus seven hundred fifty और इक्वल टू में जीरो। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या होगी, वो चीज़ हम कब निकालेंगे, जब हम 4.2 एक्सरसाइज कर रहे होंगे। अभी तो बस हमें इसको रिप्रेजेंट करना था, तो ऐसे हमने रिप्रेजेंट कर लिया। ठीक है, ये चीज़ ध्यान से समझ लेना। एक दिन में अगर आप मान लीजिए कितने खिलौने खरीदते खरीदते हो, मान लो पांच खिलौने खरीदे और एक खिलौना मान लीजिए दस रुपए का है, तो पांच खिलौने कितने रुपए के होंगे, दोनों की मल्टीप्लाई करके पचास रुपए पे करने पड़ेंगे। इसीलिए मैंने यहाँ पर क्या किया, मल्टीप्लाई। दस खिलौने अगर आप खरीद रहे हो और एक खिलौना कितने रुपए का, बीस का, तो आपको कितने रुपए पे करे, करने पड़ेंगे, दो सौ रुपए। मल्टीप्लाई ही करोगे, कुछ कुछ ही मान लो, जैसे मैंने यहाँ पर टेन माना, फाइव माना, जो मन करे वो मानो। अब हम देखते हैं इसका एग्जाम्पल नंबर टू। तो एग्जाम्पल नंबर टू दिया है, check whether the following are quadratic equation. हमें ये बताना है कि क्या नीचे जो हमें दे रखी है ये Quadratic इक्वेशन बन सकती है या फिर नहीं। तो Quadratic इक्वेशन के लिए जो हमारी जनरल फॉर्म होती है या फिर डिग्री आप पहचान कर लो, डिग्री अगर जिसकी टू आ जाती है वो Quadratic इक्वेशन है, वरना नहीं है। तो हम क्या काम करेंगे, इसके अंदर अलग अलग आपको फॉर्मुलेज भी पता होने चाहिए, मैं साथ के साथ आपको बताता चलूंगा। जैसे यहाँ पर आपको इस पूरे को सॉल्व करना है, तो यहाँ पर x माइनस टू का होल स्क्वायर दे रखा है, तो यहाँ पर हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, एक फॉर्मूला होता है a माइनस बी का होल स्क्वायर, और वो क्या होता है, a square plus b square minus two a b. ये वाला फॉर्मूला हम इसके अंदर लगाने वाले हैं। ए की जगह पर x मानते रहेंगे, बी की जगह पर टू। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो वहां पर ए की जगह पर क्या लिख देंगे हम, जैसे यहाँ पर ए स्क्वायर है, यहाँ पर हम लिख देंगे एक्स स्क्वायर, फिर जैसे यहाँ बी स्क्वायर है तो हम लिखेंगे टू का स्क्वायर, फिर माइनस टू, ये जो फॉर्मूले वाला है, फिर ए की जगह पर क्या रखेंगे, ए की जगह पर आ गया एक्स और बी की जगह पर क्या आ गया टू। ठीक है, ये छोटी क्लासेस में भी आपने सीखा होगा, ये ए है हमारे लिए, ये बी है। उसके बाद क्या है, फिर ये दे रखा है प्लस का वन और इक्वल टू में है टू एक्स माइनस थ्री, वो हमने एज इट इज कॉपी कर दिया क्योंकि इसमें कुछ सॉल्व करने के लिए है नहीं। एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, और टू टू जा कितना हो जाएगा फोर, और इस एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एक्स, और फिर प्लस वन, और इन दोनों को भी इधर ही ले आओ, इधर आकर ये हो जाएगा माइनस का टू एक्स, और ये थ्री इधर आकर हो जाएगा प्लस का थ्री, और इक्वल टू में क्या बचेगा जीरो। उसके बाद जिनकी डिग्री एक जैसी है उनको साथ में लिखो जो लाइक टर्म्स हैं, जैसे यहाँ पर एक्स स्क्वायर और कोई स्क्वायर वाला है नहीं, एक्स वाला एक ये है एक ये है, इनको साथ में लिख लो, तो माइनस का फोर एक्स और माइनस का टू एक्स।
जो कांस्टेंट है फोर वन और थ्री उनको साथ में लिख लेते हैं तो four plus one plus three equal to में ज़ीरो। अब इसको सॉल्व करते हैं तो एक्स स्क्वायर तो ऐसे ही रहेगा, इसका साथी तो कोई है ही नहीं यहाँ पर। माइनस का फोर एक्स और माइनस का टू एक्स, तो माइनस माइनस क्या होते हैं प्लस, तो प्लस करके आ जाएगा सिक्स एक्स, वो भी कैसा माइनस का। फिर फोर और वन कितना हो गया फाइव, फाइव और थ्री कितने हो गए एट, और इक्वल टू में क्या हो गया जीरो। अब यहाँ पर ये जो हमारे पास इक्वेशन आई है इसकी डिग्री कितनी है, देखो यहाँ पर सबसे हाईएस्ट जो पावर है वो टू है, और जब हाईएस्ट पावर टू होती है तो वो Quadratic इक्वेशन ही होती है। तो आप लिखोगे it has the form of a x square plus b x plus c equal to zero, मतलब इसकी जो डिग्री है वो कितनी है, डिग्री है टू। तो therefore the given equation, the given equation is a quadratic equation. ठीक है, अब सेकंड वाला पार्ट देखो, सेकंड वाले पार्ट के अंदर कोई आइडेंटिटी तो लगनी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कहीं स्क्वायर या क्यूब तो दे नहीं रखे, तो आपको क्या करना है बस इस एक्स की मल्टीप्लाई एक्स में भी करेंगे वन में भी करेंगे। इधर हाँ इधर लग जाएगी आइडेंटिटी, इधर है पहले ए प्लस बी और फिर ए माइनस बी, तो एक आइडेंटिटी होती है ए प्लस बी और ए माइनस बी, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख लेते हैं a square minus b square. इसके अंदर पहली वाली डिजिट भी सेम होती है, दूसरी वाली डिजिट भी सेम होती है, एक बार प्लस होता है एक बार माइनस। तो देखो यहाँ पर पहली वाली डिजिट दोनों की एक्स है, दूसरी वाली डिजिट दोनों की टू है, एक बार प्लस है एक बार माइनस है। तो इसमें a plus b a minus b की जगह हम क्या लिख देंगे, a square minus b square, मतलब इसको हम लिख सकते हैं एक्स का स्क्वायर और माइनस टू का स्क्वायर। समझ गए ना ये चीज। अब आगे देखो, इस एक्स की जब एक्स में करेंगे तो कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एक्स की जब वन में करेंगे तो कितना हो जाएगा एक्स और फिर प्लस का एट। अब आगे सॉल्व करते हैं तो x square plus x plus eight equal to ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस टू और ये टू का स्क्वायर है तो कितना हो जाएगा ये फोर। सबको एक तरफ ले आओ तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये वाला एक्स स्क्वायर इसके पास ले आएँगे तो ये प्लस का था, इधर आकर कैसा हो जाएगा माइनस का। फिर ये वाला एक्स लिख दिया, फिर ये वाला एट लिख दिया, ये माइनस का फोर इधर आकर कैसा हो जाएगा प्लस का फोर। ठीक है, लाइक टर्म्स मैंने साथ में लिख ली। अब ये एक्स स्क्वायर प्लस का ये माइनस का, तो ये दोनों तो कैंसिल हो गए। क्या बचा, यहाँ से बचा एक्स और यहाँ से क्या बचा एट और फोर कितने हो गए ट्वेल्व, और इक्वल टू में क्या हो गया जीरो। अब यहाँ पर डिग्री कितनी है इसकी, अब ये इसकी पावर तो वन है, हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए, हाईएस्ट पावर होनी चाहिए टू, तभी हम कह सकते हैं कि वो Quadratic इक्वेशन है। ये तो लीनियर हो सकती है, क्वाड्रेटिक नहीं। तो हम लिखेंगे it does not have the form of a x square plus b x plus c equal to zero. और जब इसकी यही वाली फॉर्म नहीं है तो हम लिख सकते हैं the given equation is not a Quadratic इक्वेशन, ठीक है। और Quadratic इक्वेशन होने के लिए जो डिग्री है वो कितनी होनी चाहिए थी, टू, इसकी डिग्री है वन। चाहो तो आप लिख भी सकते हो लेकिन उसकी जरूरत नहीं है जब हमने ये वाली चीज लिख दी। अब देखते हैं इसका हम थर्ड वाला पार्ट। तो थर्ड वाले पार्ट में दिया है x और फिर ब्रैकेट में है two x plus three equal to में एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो इसको सॉल्व करने के लिए x की मल्टीप्लाई किस किस में करेंगे, अंदर टू एक्स में भी और फिर थ्री में भी। तो पहले कर लेते हैं x की टू एक्स में, तो कितना हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, फिर टू की मल्टी, सॉरी एक्स की मल्टीप्लाई थ्री में करेंगे तो हो जाएगा थ्री एक्स, इक्वल टू में है फिर एक्स स्क्वायर प्लस वन। इन दोनों को भी इधर लेकर आते हैं तो टू एक्स स्क्वायर तो इधर पहले से ही है, ये एक्स स्क्वायर के आगे का साइन प्लस था, इधर आकर कैसा हो जाएगा माइनस का। फिर क्या है यहाँ पर थ्री एक्स, फिर ये जो माइनस का वन हो जाएगा इधर आकर, प्लस का वन था ना, इधर आकर माइनस का। अब ये टू एक्स स्क्वायर है, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन एक्स स्क्वायर हो गया, तो टू में से वन गया तो वन एक्स स्क्वायर ही बचा, वन लिखने की जरूरत नहीं होती। और फिर प्लस थ्री एक्स और फिर minus one equal to zero. तो यहाँ पर भी इसकी कैसी फॉर्म बन गई, a x square plus b x plus c. और वैसे भी आपको दिख रहा होगा हाईएस्ट पावर जो है वो टू है, तो इसका मतलब ये Quadratic इक्वेशन है। तो हम क्या लिखेंगे इसमें, जैसे अभी हमने पीछे वाली इक्वेशन में लिखा था, it has, it has the form of a x square plus b x plus c equal to zero. और इसकी जो डिग्री है वो भी हमें दिख रही है, डिग्री कितनी है टू। तो therefore the given equation is a quadratic equation, is a quadratic equation. समझ गए। अब हम देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट, शायद ये लास्ट पार्ट है। फोर्थ पार्ट में हमें दिया है x प्लस टू की पावर थ्री, होल पर पावर दे रखी है थ्री, क्यूब दे रखा है मीन्स, और इधर दे रखा है x की पावर थ्री माइनस फोर। तो यहाँ पर a प्लस बी की पावर जब दे रखी होती है होल पर क्यूब, तो वहां पर हमें एक फॉर्मूला पता होना चाहिए। वो फॉर्मूला क्या है, देखो ध्यान से, इधर लिख देता हूँ। A प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, वो होता है a cube plus b cube plus three a b और फिर ब्रैकेट में ए प्लस बी, ठीक है। या फिर हम इसको ऐसे भी लिख देते हैं, थ्री ए बी के अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं ए में भी और बी में भी। तो इसी को हम और कैसे यूज करते हैं, a cube plus b cube plus three a square b और थ्री ए बी स्क्वायर। जब थ्री ए बी की ए में करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा, ए की ए में हो जाएगी। फिर थ्री ए बी की जब बी में करेंगे तो बी स्क्वायर हो जाएगा, बी की बी में होकर। तो यहाँ पर आपको ए की जगह पर क्या मानना है, ए की जगह पर एक्स और बी की जगह पर टू, और यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला आपको अप्लाई कर देना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले हम लिख लेते हैं ए क्यूब, तो ए की जगह पर क्या है एक्स क्यूब, फिर है बी क्यूब, बी की जगह पर क्या लिख देंगे टू का क्यूब। फिर क्या होता है, फिर होता है थ्री ए स्क्वायर भी लिख लो या थ्री ए बी लिख लो। चलो मैं थ्री ए की जगह पर क्या लिख दिया एक्स और बी की जगह पर क्या लिख दिया टू।
ठीक है? और फिर ब्रैकेट के अंदर क्या लिख लेते हैं? ए प्लस बी मतलब एक्स प्लस टू और इधर ये एक्स की पावर थ्री माइनस फोर ऐसे ही रहा। तो ये हो जाएगा एक्स की पावर थ्री टू का क्यूब कितना होता है? एट फिर टू थ्री जा कितना हो जाएगा? सिक्स एक्स ये हो गया सिक्स एक्स और फिर यहाँ ब्रैकेट में है x plus two equal to x की पावर थ्री माइनस फोर अब इस सिक्स एक्स की एक्स में भी करो और टू में भी करो। तो ये हो जाएगा eight plus six x square plus six two जा कितना हो गया? ट्वेल्व एक्स और फिर इक्वल टू में है एक्स की पावर थ्री माइनस फोर। इन सबको इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा एक्स की पावर थ्री और ये यहाँ पर जो एक्स की पावर थ्री है, ये इधर आ जाएगी तो कैसी हो जाएगी? माइनस की। पावर थ्री वाले लिख लिए, अब स्क्वायर वाला लिख लो। स्क्वायर वाला क्या है? सिक्स एक्स स्क्वायर और एक्स वाला क्या है? एक्स वाला है फिर ट्वेल्व एक्स फिर डिजिट क्या है? डिजिट है एट और ये माइनस का फोर इधर आकर कैसा हो गया? प्लस का फोर और इक्वल टू में ज़ीरो। ये स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हैं हम। पहले क्यूब वाला, फिर स्क्वायर वाला, फिर पावर वन वाला और फिर लास्ट में कांस्टेंट। जब मैंने अभी आपको इंट्रोडक्शन बताया था, वहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ समझाई भी थी कि हर एक इक्वेशन को आप किसमें लिखोगे? स्टैंडर्ड फॉर्म में। अगर आगे पीछे करके दे रखी है तो तब उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना, घटते हुए क्रम में, पहले पावर थ्री वाला, फिर टू वाला, फिर वन वाला, ऐसे। तो यहाँ पर x की पावर थ्री प्लस का और माइनस का तो कैंसिल हो गए। ये सिक्स एक्स स्क्वायर बचा। यहाँ से क्या बचा? ट्वेल्व एक्स और फिर प्लस एट और फोर कितने हो गए? एट और फोर हो गए ट्वेल्व और इक्वल टू में ज़ीरो। तो ये कैसी इक्वेशन बनी है? Quadratic इक्वेशन। असल में तो इसमें से क्यूब सॉरी सिक्स जो है वो कॉमन भी आ जाएगा, लेकिन हम इसको अगर ऐसे भी देखें तब भी ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल या क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुका है। तो आप इसमें क्या लिख दोगे? जो चीज़ इसमें लिखी है बस वही लिख देना है। ठीक है, इसकी ये वाली फॉर्म बन गई a x square plus b x plus c equal to zero. Degree कितनी है इसकी? टू, और ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। अगर आप इसमें से सिक्स कॉमन ले लेते हो तो क्या बन जाएगा? यहाँ पर बनेगा एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पर बन जाएगा टू एक्स और फिर टू इक्वल टू ज़ीरो, क्योंकि ये सिक्स के टेबल में कितनी बार आता है? ट्वेल्व टू बार, और ये वाला ट्वेल्व भी टू बार। ठीक है, ये हो गया आपका इंट्रोडक्शन। और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे इसकी एक्सरसाइज 4.1। अगर इसमें कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना।